हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हमारी सीरीज चल रही थी हरियाणा सामान्य ज्ञान की, तो दोस्तों आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं हरियाणा पुलिस के प्रैक्टिस सेट, जिनमें सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो है हम अपडेट करेंगे। और दोस्तों बाकी के पार्ट आपने हमारे नहीं देखे हैं तो वो प्लेलिस्ट में मौजूद है, वहां से आप देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन लिंक के द्वारा दोस्तों हमारी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो वीडियो को दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का सबसे प्राचीन ब्रिज कहां स्थित है? ऑप्शन सी दोस्तों करनाल के अंदर, क्योंकि दोस्तों मुगल पुल को ब्रिज के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ब्रिज या मुगल पुल दोस्तों, ठीक है। तो इसमें राइट ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा, मुगल पुल है हमारा करनाल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रसिद्ध चोर गुंबद हरियाणा में कहां स्थित है? राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी दोस्तों नारनौल के अंदर, महेंद्रगढ़ नारनौल के अंदर जो है हमारा प्रसिद्ध चोर गुंबद स्थित है। दोस्तों आपका क्या स्कोर होता है इस टाइप के क्वेश्चन से, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बड़खल झील के पास स्थित है, बड़खल झील की दोस्तों बात की गई है, राइट ऑप्शन इसका है हमारा सी, अरावली पर्वत श्रेणी जो है हमारी बड़खल झील के आसपास स्थित है। और दोस्तों बड़खल झील जो 1947 के अंदर जो है मृदा अपरदन को रोकने के लिए बनाई गई थी। ये दोस्तों एक मानव निर्मित झील है। बड़खल झील कौन सी झील है? एक मानव निर्मित। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एशिया का सबसे बड़ा थोक कपड़ा बाजार है? ऑप्शन सी दोस्तों रोहतक, एशिया का सबसे बड़ा थोक कपड़ा बाजार रोहतक दोस्तों, रोहतक जिसको जो है जिसके अंदर सोरी क्लाथ मार्केट है जो कपड़े के नाम से बहुत ज्यादा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, तीसरी बार राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल कौन थे? दोस्तों राज्यपाल वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनते हैं राज्यपाल से जुड़े हुए, ठीक है। तो बात कर लेते हैं, सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगा था तो वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती थे, ठीक है। दूसरी बार की बात करें तो जय सुखलाल हाथी के नाम से जो है राज्यपाल थे उस टाइम। और दोस्तों तीसरी बार राष्ट्रपति शासन की बात करें तो राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, धनिक मंडल दोस्तों राष्ट्रपति आ, आ, हमारे राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल थे तीसरे के में। और दोस्तों पहला राज्य जो हमारा राष्ट्रपति शासन लगा था वो उन्नीस सौ सतासठ के अंदर, दूसरा उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर, और दोस्तों तीसरा राष्ट्रपति शासन जो लगा था वो 1991 के अंदर लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ज्ञात पूरा स्थलों में सबसे बड़ा स्थल माना जाता है। बात की गई है सबसे बड़े स्थल की, राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा सी, राखीगढ़ी। दोस्तों हिसार को भारत में जितने भी ज्ञात पूरा जितने भी स्थल प्राप्त हुए हैं उनमें सबसे बड़े स्थल के रूप में इसको संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी ए हरियाणा के नाम से किसे जाना जाता है? बात की है दोस्तों हिंदी ए हरियाणा, राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा बी, शाह रमजान को हिंदी है हरियाणा के नाम से या हिंदी है हरियाणा के नाम से इनको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा का वैदिक सभ्यता का पालना। दोस्तों हमारे उस टाइप के क्वेश्चन है जो हो सकता है किसी भी बुक्स में आपको जल्दी से ना मिले, ठीक है। तो क्वेश्चन का लेवल दोस्तों हम थोड़ा सा हार्डली रखने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताओगे कि ये क्वेश्चन सिंपल है तो थोड़ा सा लेवल हम और बढ़ा सकते हैं। हरियाणा का वैदिक सभ्यता का पालना दोस्तों पूछा गया है, राइट ऑप्शन इसका है हमारा सी, कुरुक्षेत्र को हरियाणा का वैदिक सभ्यता का पालना कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा सी, राज्यपाल जो है वो महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मेवात की पहाड़ियों से उद्गम स्थल है। दोस्तों हमारी जो अरावली पर्वत श्रेणी है वहां से हमारी चार नदियां जो है मुख्य तौर पर निकलती है। हमारी दोहान हो जाती है और दोस्तों हमारी जो है साहिबी हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों हमारी इंदौरी हो जाती है और साहिबी हो जाती है। ये चार नदियां जो है मेवात की पहाड़ियों, सॉरी हमारी अरावली पर्वत श्रेणी से निकलती है। और स्पेशल मेवात की पहाड़ियों की हम बात करें तो राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा बी, इंदौरी की जो है नदी जो है वो मेवात की पहाड़ियों से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी मेमोरियल हॉल कहां स्थित है? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा बी, करनाल के अंदर दोस्तों गांधी मेमोरियल हॉल जो है वो स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराज, महाराजा तेज सिंह महल किस चित्रकारी का एक अच्छा उदाहरण है? चित्रकारी दोस्तों पूछी गई है, किस चित्रकारी का एक अच्छा उदाहरण है? राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, राजपूत चित्रकारी का एक अच्छा उदाहरण है। महाराजा तेज सिंह महल की दोस्तों बात की गई है। गूंगा चौहान किसकी रचना है? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, अहमद बख्श के द्वारा रचित दोस्तों हमारी गूंगा चौहान रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेक डैम किस नदी पर बना हुआ है? चेक डैम दोस्तों एक बांध हो गया जो किस नदी पर बना हुआ है, क्वेश्चन पूछा गया है। राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, सोम नदी पर चेक डैम बांध जो है वो बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर छोटूराम जयंती कब बनाई जाती है? ऑप्शन बी, एक फरवरी को सर छोटूराम जयंती जो है वो बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी सदी में हर्ष खुद एक चित्रकार था? सबसे पहली बात तो ये खुद एक चित्रकार था और उसके पास अच्छे चित्रकार भी थे, ठीक है। तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों रहेगा हमारा बी, सातवीं सदी की बात की गई है, जिस टाइम जो है हर्ष खुद भी एक चित्रकार था और उसके पास बहुत अच्छे निपुण चित्रकार भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह प्रसिद्ध स्थल जहां से वैदिक काल से लेकर मुगल काल तक अवशेष मिले हैं। वह प्रसिद्ध स्थल पूछा गया दोस्तों, वैदिक काल से लेकर मुगल काल तक के अवशेष जहां से प्राप्त हुए हैं। ऑप्शन सी रहेगा, हर्ष के टीले वह प्रसिद्ध स्थल है जहां से वैदिक काल से लेकर मुगल काल तक के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकमात्र नदी जो सरस्वती नदी के समानांतर बहती थी।
ऑप्शन सी राइट रहेगा। चेतांग जो है नदी जो थी वो सरस्वती नदी के पैरेलल में यानी समानांतर में बहती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन काल की आपगा नदी सहायक नदी थी, यानी दोस्तों आपगा नदी की सहायक नदियां पूछी गई है, तो इसका राइट ऑप्शन है हमारा डी उपरोक्त सभी, यानी दोस्तों हिरण्यवती, बेतरणी और मंदाकिनी, ये सभी की सभी नदियां जो थी वो हमारी आपगा नदी की प्राचीन काल में सहायक नदी हुआ करती थी। और दोस्तों आपगा नदी भी बहुत, जैसे सरस्वती नदी फेमस है वैसे ही दोस्तों हमारी आपगा नदी भी उस टाइम बहुत ज्यादा फेमस थी। एकमात्र जिला जहां प्रचुर मात्रा में अच्छी वर्षा और अच्छी जलवायु पाई जाती है, ऑप्शन बी राइट रहेगा, पंचकूला के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से यमुना नदी पर बांध नहीं है, नहीं पूछा गया दोस्तों, राइट ऑप्शन इसका है हमारा बी, कौशल्या बांध जो है दोस्तों वो हमारा यमुना नदी पर नहीं है, ये दोस्तों हमारा पंचकुला के अंदर है घग्गर नदी पर। तो दोस्तों ये लखवार बांध, रेणुका बांध और व्यासी बांध, ये सभी के सभी बांध हमारे यमुना नदी पर है, लेकिन कौशल्या बांध जो है वो हमारा यमुना नदी पर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली व हरियाणा के बीच विवाद है। क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों दिल्ली व हरियाणा के बीच विवाद दोस्तों हरियाणा का दो जगहों पर है, एक तो हरियाणा और पंजाब के बीच विवाद हो जाता है, वो जो वो जो है हमारा S L S Y L Sutlej Yamuna link का मुद्दा है। और दोस्तों दिल्ली और हरियाणा की हम बात करें तो राइट ऑप्शन इसका हमारा सी हो जाएगा, मुनक नहर। दिल्ली व हरियाणा के बीच विवाद किसका है, मुनक नहर के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राचीन स्थल कुरु की राजधानी थी। कुरु की राजधानी हुआ करती थी, कुरु मीन्स दोस्तों कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र की राजधानी यहां पर पूछी गई है, तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा बी, इंद्रप्रस्थ जो है वो कुरु की प्राचीन काल में राजधानी हुआ करती थी। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कांस्य युग सभ्यता से जुड़ा स्थल है। कांस्य युग सभ्यता दोस्तों जिसको सिंधु सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, सिंधु घाटी सभ्यता इसका पूरा नाम जो है लिया जाता है। तो इसी को दोस्तों कांस्य युग सभ्यता, सबसे पहले तो इसके दो नाम हो जाते हैं, एक तो कांस्य युग और एक सिंधु घाटी सभ्यता। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, सभी, मदीना, चांग और खेड़की दोस्तों ये सभी के सभी जो है कांस्य युग सभ्यता से जुड़े हुए हैं। खेड़की दोस्तों हमारा है गुड़गांव के अंदर और मदीना दोस्तों वैसे सभी को पता है। बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और दोस्तों चांग हमारा भिवानी के अंदर है। आयोलियन, आयोलियन की भूमि किसे कहा जाता है? बात की गई दोस्तों आयोलियन की भूमि की, तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, जींद को आयोलियन की भूमि के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हर्षवर्धन ने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। दोस्तों हर्षवर्धन से जुड़े हुए क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे छह में जो हर्ष संवत की शुरुआत इन्होंने की थी और इनके दोस्तों जो पुत्री का नाम था वो राज्यश्री था, ठीक है। प्रभाकर वर्धन के बड़े पुत्र का नाम दोस्तों राज्यवर्धन था और छोटे पुत्र का नाम हर्षवर्धन था और उनकी पुत्री का नाम राज्यश्री था। तो इन तीनों से भी हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए। और पहली राजधानी दोस्तों थानेसर थी और वर्धन वंश की दूसरी राजधानी जो थी वो कन्नौज थी। तो इसमें राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, 636 ईस्वी के अंदर जो है हर्षवर्धन ने कन्नौज को अपनी राजधानी है बनाया था।
बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किस गुरु का संबंध अंबाला से जुड़ा माना जाता है? राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा डी, उपरोक्त सभी दोस्तों। गुरु तेग बहादुर का संबंध अंबाला से है और हमारा गुरु गोविंद सिंह का संबंध भी अंबाला से है और गुरु हरगोबिंद सिंह का भी संबंध हमारा अंबाला से जुड़ा हुआ माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मंजियाना परियोजना दोस्तों। सबसे पहले तो मंजियाना परियोजना सिरसा से है दोस्तों, और किस देश के सहयोग से शुरू की गई थी? ये दोस्तों एक बागवानी परियोजना है, ये भी जरूर कवर कर लें, बागवानी, ठीक है। और किस देश से, तो इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, इजराइल देश के सहयोग से जो है मंजियाना परियोजना सिरसा के अंदर शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मुनक नहर की लंबाई कितनी है? मुनक नहर की लंबाई पूछी गई दोस्तों, राइट ऑप्शन है इसका हमारा बी, 102 किलोमीटर लंबाई जो है वो मुनक नहर की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सर्वाधिक पर्यटक जो किस स्थल पर आते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है, यानी सबसे ज्यादा जो है पर्यटक किस स्थल पर, किस स्थान पर आते हैं, तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा सी, सुल्तानपुर झील के ऊपर दोस्तों सबसे ज्यादा पर्यटक, सर्वाधिक विदेशी पर्यटक जो है वो आते हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाबा लक्ष्मण गिरी महाराज का संबंध है, तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों है हमारा ए, कुरुक्षेत्र दोस्तों, ठीक है। कुरुक्षेत्र बाबा लक्ष्मण गिरी महाराज जो थे ये हमारे महर्षि वाल्मीकि आश्रम से जुड़े हुए हैं, ठीक है। महर्षि वाल्मीकि आश्रम जो हमारा कुरुक्षेत्र के अंदर है, ठीक है, तो यहां से जुड़ा हुआ क्वेश्चन कुरुक्षेत्र से बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के कौन से भाग में वर्षा कम होती है? कम पूछी गई दोस्तों, राइट ऑप्शन इसका है हमारा सी, हरियाणा के दक्षिणी पूर्वी भाग के अंदर जो है सबसे कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जय संहिता का नाम किसका लिया जाता है? यानी दोस्तों जय संहिता नाम किसका है? तो राइट ऑप्शन इसका दोस्तों रहेगा हमारा सी, महाभारत को जय संहिता के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों सब संत सहस्त्री के नाम से भी जो है महाभारत को जाना जाता है। और दोस्तों महाभारत के लेखक जैसे कि सभी को पता है महर्षि व्यास, और विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य दोस्तों महाभारत को माना जाता है। और आज का दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन है, दोहान नदी कहां से निकलती है? तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, नीम का थाना से निकलती है दोस्तों। अगर नीम का थाना नहीं दिया हुआ तो जयपुर से निकलती है, अगर जयपुर भी नहीं दिया हुआ तो राजस्थान से निकलती है। तो इतने जो है इसके ऑप्शन वैसे सही हो सकते हैं, लेकिन परफेक्ट अगर आंसर इसका देखें तो वो हो जाता है हमारा राइट ऑप्शन ए, नीम के थाना से। ये दोस्तों हमारी अरावली की नदी हो जाती है। ये थे दोस्तों आज के हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। कैसे लगी वीडियो एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।